Hello friends, welcome back to my new video. तो कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं एक और नई recipe के साथ। मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए शाही टुकड़ा, जो कि मैंने ब्रेड से बनाए हैं दोस्तों। आप टोस्ट से भी बना सकते हैं, वो भी मैं share करूँगी आप लोग का। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा आप लोगों को वाली recipe चाहिए है कि नहीं। तो टोस्ट जो खाते हैं हम लोग उससे भी बनते हैं। ये ब्रेड के स्लाइसेस मैंने ले लिए हैं कुछ, इसके साइड्स मैंने निकाल दिए हैं इस तरह से। देखिए आगे ब्रेड ले लिया है, इसके हल्का हल्का साइड्स निकाल देना है। साइड निकाल के हम अलग रख देंगे और ब्रेड को यूज़ कर लेंगे दोस्तों। आप कोई भी शेप दे सकते हैं, स्क्वायर, रेक्टेंगल, ट्रायंगल, जो भी शेप आपको देनी है, जो भी आपको पसंद हो। आपके यहाँ गेस्ट आते हैं, आप उस उनके लिए भी recipe ये झटपट बनने वाली है दोस्तों, ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसमें। बहुत अच्छी स्वीट है बच्चों के लिए, बच्चों को मिठाई बहुत पसंद होती है। तो ये जो बना रहे हैं ब्रेड से, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है बच्चों के लिए। बच्चे बड़ा मन से चाव से खाते हैं, बड़ों को भी अच्छी लगती है दोस्तों। तो बनाइए प्लीज़ आप लोग और देखिए मेरी वीडियो पूरी फुल वॉच कीजिएगा दोस्तों। इधर मैंने ले लिए कढ़ाई, इसमें डाल दिया देसी घी दो चम्मच। इसमें क्या करेंगे, आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं, मैंने सेलो फ्राई किया था दोस्तों। ये देखिए मैंने ब्रेड के स्लाइसेस इसमें रख दिए हैं, बस इनको हल्का हल्का रोस्ट कर लेंगे। बहुत हल्का सा फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा नहीं करना है इनको। मतलब इस तरह से करना है कि ब्राउनिश जैसे कलर हो जाए, गोल्डन ब्राउन इन पे कलर आ जाए हल्का हल्का, ठीक है। उस तरह से कर लेंगे सारे पीसेस हम करके। आप फ्राई पैन में, तवे पे, किसी पे भी आप लोग कर सकते हैं। तो मेरे पास ये कढ़ाई थी, नॉन स्टिक है, ताकि इसमें जल्दी से हो जाए। आप जिसमें करना चाहें उस तरह जो आपको ठीक लगे। आप डीप फ्राई करना चाहते हैं तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। इस तरह से देखिए कलर गोल्डन ब्राउन आ गया इनमें। ये सारे ऐसे कर लेंगे। इधर थोड़ा सा घी और ले लिया है और जो पीसेस हैं, स्लाइसेस हैं ब्रेड के, वो भी हम कर लेंगे, ठीक है। इस तरह से सारे। इधर हमने कढ़ाई में देसी घी एक चम्मच ले लिया है दोस्तों। इधर मेरे पास रखी थी आधी कटोरी, आध एक बाउल लिया था तो आधी आधा बाउल मैंने इसमें मलाई डाली है, ठीक है। मलाई ताज़ी लीजिएगा, रखी मत लीजिएगा। और इधर आधा हमने बाउल में दूध ले लिया है, मतलब एक बाउल हमने आधा बाउल मलाई ली थी तो वो हमने घी में डाल, कढ़ाई में डाल दी है। गैस अभी फ्लेम मैंने ऑन नहीं की है दोस्तों। इधर हमने डाला है दो चम्मच मिल्क पाउडर, ठीक है। इसको क्या करेंगे, इस तरह से मिला लेंगे। मिलाने के बाद लम्स अगर आ रहे हैं तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, वो लम्स चले जाते हैं। कढ़ाई में जाने से इसको हिलाएंगे, गरम से अपने आप ही वो हट जाते हैं। और हम बना रहे हैं इधर दोस्तों रबड़ी, जिस तरह से इसके ऊपर लेयर जो शाही टुकड़े ऊपर लेयर लगती है ना, जो वो रबड़ी की ही लगती है। तो इसको हम क्या करेंगे, पहले हम गाढ़ा कर लेंगे इसको, ठीक है। बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करेंगे। देखिएगा आप किस स्टेज पे हमको गैस बंद करनी है, मैं दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, अगर मिल्क पाउडर आप डाल दें, इंस्टेंट बनाना चाहते हैं तो झटपट बनने वाली रबड़ी है। तो इस तरह से दो चम्मच मिल्क पाउडर मैंने डाल दिया है। एक समझ लीजिए आधा हाफ कटोरी था मलाई और आधा कटोरी मैंने दूध लिया था, तो फुल मान के चलिए एक कटोरी था, ठीक है। मलाई में वैसे भी क्रीम बहुत होती है, फुल क्रीम दूध था मेरा। तो इस तरह से देखिए कितनी जल्दी से गाढ़ी हो गई है। इधर डाल दिया मैंने food कलर हल्का सा, दो बूंद पानी में दो तीन बूंद पानी लिया था, हल्का सा, बस थोड़ा सा चुटकी भर से भी बहुत कम, ज़रा सा एक कलर आ जाए, अच्छा लगता है देखने में दोस्तों। ये देखिए अच्छे से गाढ़ी हो गई है। इस स्टेज पे हम क्या कर देंगे, गैस को, गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको ठंडा कर लेंगे। अभी इसको उठा के हम साइड में रखते हैं। देखिए साइड पे रख दिया मैंने, ठंडा हो गया है दोस्तों। इसको हम ट्रांसफ़र कर लेंगे बाउल में। मैंने ट्रांसफ़र कर लिया है बाउल में। ये देखिए अभी ये ठंडा और होगा, मतलब रखने के बाद ये थोड़ा सा गाढ़ा और हो जाता है। इधर ले लिया है मैंने कढ़ाई में एक कप चीनी और एक कप ही पानी लेंगे, ठीक है। ये देखिए चाशनी ज़्यादा नहीं बनाएंगे, उतनी ही बनाएंगे जितनी ज़रूरत है। इधर ले लिया है थोड़ी सी हमने आधा चम्मच ले ली है इलायची पाउडर। आप इलायची, खड़ी इलायची भी, इलायची छी मतलब खोल के छिलका हटा के डाल सकते हैं उसको। अगर आपके पास पाउडर हो तो पाउडर डालिएगा। अगर आप रबड़ी में डालना चाहें इलायची पाउडर तो उसमें भी डाल सकते हैं। मैंने चाशनी में डाला था क्योंकि ब्रेड के ऊपर जो कोट आती है, जैसे ब्रेड ब्रेड हम चाशनी में डिप करेंगे तो इलायची का फ्लेवर ब्रेड पे आएगा तो और अच्छा लगता है खाने में। अब ऊपर ऊपर से अगर गार्निश करना चाहेंगे तो वो भी आप कर सकते हैं। ये देखिए सारे ब्रेड हमने, ब्रेड के जो पीसेस थे चाशनी में डिप करके इसमें लगा लिए हैं बाउल में। ऊपर से थोड़ी सी चाशनी डाल देंगे। जैसा कि मैंने बताया ज़्यादा चाशनी बनाने की ज़रूरत नहीं है, बस उतने जितना ब्रेड हमारा डिप हो जाए।
और रबड़ी में हमने कोई भी मीठा नहीं डाला है, चीनी नहीं डाली है। रबड़ी को अगर आप ऐसे रखें तो ज़्यादा ठीक है, क्योंकि मिल्क पाउडर डाला तो मिल्क पाउडर थोड़ा सा मीठा होता है दोस्तों। इधर हम लेयर लगा देंगे रबड़ी की। ये देखिए, अब दूसरी लेयर लगाते हैं फिर से ब्रेड की, जो मैं चाशनी में डिप करती जा रही हूँ, लगाती जा रही हूँ दोस्तों। इस तरह से आप लगाते जाइए, कैसे भी लगा लीजिए, बस इसको फिल करना है। ऊपर पूरा जो सेकंड लेयर आई है इसके बस इसको ऊपर से लगाना है दोबारा से। ये देखिए मैंने ब्रेड सारे लगा दिए हैं और फिर से रबड़ी की लेयर डाल देंगे, इसको ढक देंगे पूरी तरह से। ये देखिए दोस्तों। और दोस्तों मेरी recipe आप लोगों को कैसी लगती है, मेरे बनाने का तरीका आप लोगों को ज़रा सा भी अच्छा लगता है तो प्लीज़ like share subscribe करना मत भूला करिए और कमेंट ज़रूर करा करिए कि आप लोगों को मेरी recipe कैसी लगी है। और प्लीज़ मेरे चैनल पे अगर नए हो तो subscribe ज़रूर कर दीजिएगा चैनल, like कर दीजिएगा दोस्तों, आपका एक सपोर्ट हमारे बहुत मायने रखता है। देखिए दोस्तों मैंने अच्छे से लेयरिंग कर ली है इसकी, इसको कर लेंगे हम। आपके पास काजू, पिस्ता, बादाम जो भी ड्राई फ्रूट हो आप उस पर कट करके गार्निश कर सकते हैं। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है इसका। अब मैंने फ्रिज में रख दी थी दोस्तों। फ्रिज में रखने के बाद जब ठंडी हो जाती है ना तब इसका फ्लेवर और अच्छा आता है। ये देखिए इधर मैंने क्या किया है दोस्तों, सर्व कर दिया है आप लोगों के लिए। आइए खा लीजिए, टेस्ट करके देख लीजिए दोस्तों कैसी बनी थी। ये लीजिए दोस्तों, टेस्ट कर लीजिए। Thank you दोस्तों, बाय बाय दोस्तों, thank you for watching, bye दोस्तों।